नमस्कार दोस्तों, Learn with NH YouTube चैनल पर आपका स्वागत है इस वीडियो में हम राजस्तानी भासा यहों बोलियो से रिलेटेड कुछ important questions देखेंगे जो भी questions होंगे वो RPSC और RSM SSB exam में आई हुए questions होंगे जो भी विद्यारती चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक कर ले ताकि जो भी useful वीडियो होंगे वो आपको time to time मिलते रहेंगे देखिए राजस्तानी बासा और बोलिया जो topic है यह बहुत ही छोटा सा topic है बट अक्सर exam में यहां से questions पूछे जाते हैं तो चलिए शुरू करते हैं questions को देखते हैं किस type के questions यहां से पूछे जाते हैं राजस्तान की भाशा के लिए राजस्तानी सब्द का प्रियोग सरुपरतम किस ने किया था तो यह सरुपरतम प्रियोग जोर्ज अबराम गिरेशन द्वारा किया गया था option number 3 यहां पर बिल्कुल correct होगा अब जो भी option यहां पर दिये गए उनके बारे में थोड़ी थोड़ी detail हम देखेंगे ठीक है कवी कुशलाब यहां पर दिया हुआ है तो कवी कुशलाब को कहा जाता है ठीक है यह भी आपको ध्यान रखना है तीन पुस्तक है जो की एक जैसी लगती हमको कौनसी कौनसी डोला मारूरी चोपाई एक ठीक है जो की कुशलाब के द्वारा लिखी गई एक है डोला मारूरी वात कुशाल चंदर के द्वारा लिखी गई है और दूहा जो हो जाएगी ये कवी कलोल के द्वारा लिखी गई है ये तीनों आपको ध्यान रक नहीं है ठीक है सूरे मल मिश्रन राजस्तान के राज्य कवी है जो की बुंदी से संबंदित है ठीक है और करनल जैमस्टोड के बारे में तो आपको पता है होगा राजस्तान इतिहास के पितामा जैमस्टोड को ही कहा जाता है और घोडे वाले बाबा भी जैमस्टोड को ही कहा जाता ह इसके बारे में डिटेल हम देख लेते हैं जैसे कि राजस्तानी बोलियों का पर्थम वर्णात्मक दिक दर्शन 1912 में सर जोर्ज अबराम गिरेशन नामक विद्वान ने अपने ग्रंत लिग्विश्टिक सर्वे ओफ इंडिया 11 खंड और 20 भाग में किया कितने खंड 11 खंड में किया यह आपको दिया लखना है इसके अलावा इन्होंने अपने इस ग्रंत के 9 खंड ठीके दूसरे भाग में सरुपरतम राजस्तानी का स्वतंत्र भाषा के रूप में विग्यानिक विश्टिशन प्रस्तुत किया तो आपसे यह पूचा जा सकता है लिग्विश्टिंग सर्वे ओफ इंडिया जो पुस्तक इसके कितने खंड है तो भैया 11 खंड है ठीके पहली बात तो आपको यह ध्यान रखने है कितने खंड है 11 खंड है और 9 खंड में राजस्तानी सब्द का इन्होंने प्रयोग किया था यह राजस्तानी भाषा का स्व नागर चोल चाल नीए यह नागर चोल है जो कि आपकी टॉंक में बोली जाती है जो कि धुंडाडी की एक उप बोली है धाओडी उदेपुर में बोली जाती है तो डी में आपका वन हो जाएगा ठीके तो यहाँ पर उप्शन नमबर वन आपका बिल्कुल करेक्ट हो ठीके तो राटी और महेटा जो है यह मेवाती की बोली आपका पर बिल्कुल करेक्ट होगा ठीके मेवाती बोली जो है चार जीलो में बोली जाती है अलवर भरतपुर दोलपूर और करोली जीलो में परचिली यह ध strongest होता है ठीके चरणधास और उनकी दो शिश्याएं दयाबाई वो सहजोबाई द्वारा लिखित साहिते इसी बोली में है चरनदाजी संपरदाई के जो परवतक ते वो चरनदाजी थे जो की मेवाद से संबन दी थे तो obviously दया भाई और सहजो भाई जो कि इनके शिश्यत है उन्होंने जो भी पुस्त के लिखी या जो भी साहित लिखा वो किस बोली में होगा वो मेवाती बोली में ही होगा ठीके ये भी आपको ध्यान रखना है इसकी परमुक उपबोली है कौन कौन सी है राटी मेवाती की उ जो है उनमें ठ आता है तो इस तरीके से भी आपको कहीं न कहीं याद हो जाएगी नेक्स्ट कुशन कौन सी धुंडाडी की उपबोली नहीं है तो यहाँ पर पूचा गया है धुंडाडी की कौन सी उपबोली नहीं है तो राटी जो है ये मेवाती की उपबोली है तो धु जोदपूर तो जोदपूर और उसके समीप फर्ती छेत्रों में, option number 3 यहां पर आपका बिल्कुल correct हो जाएगा, ठीक है, next question, अच्छा इसकी detail भी है, वो भी हम देख लेते हैं, यह बोली जोदपूर, जैसलमेर, बिकानेर, नागोर, सीरोही, तता सेकावटी छेत्र में परच यहां रखनी है, ठीक है, गोडवाटी भी है, और एक डेवडवाटी भी है, जो की सीरोही वाले एरिया में बोली जाती है, ठीक है, next question, जगरोती किस छेत्र की बोली है, तो जगरोती अभी हमने डिसकस करी थी, करोली की, option number 2 यहां पर correct हो जाएगा, next question, खेराडी किस छेत् तो खेराडी जो है, यह भीलवाड़ा के शापूरा के कुछ सेत्र में और बूंदी के कुछ सेत्र में बोली जाती है, तो option number 2 यहां पर बिल्कुल correct हो जाएगा, आपका बूंदी और शापूरा जो की भीलवाड़ा के अंदर आता है, ठीक है, एक शापूरा जेपूर के अ पूछा जाए, मारवाड़ी भाषा का साहित्ते ग्रूप, तो आपका अंसर क्या होगा डिंगल, और अगर आपसे पूछा जाए, पूरवी राजस्तानी भाषा का साहित्ते ग्रूप, तो आपका अंसर हो जाएगा पिंगल, ठीक है, बट अगर आपसे पूछा जाए, रा राजस्तानी भाषा का साइत्यक रूप तब आपका अंसर पिंगल होगा ठीक है इसकी डिटेल हम देख लेते हैं डिंगल मारवाड़ी बोली की ही एक साइत्यक ये राजस्तानी या मरूबाशा की एक विशिष्ट साइट्येक भंगीमा सेली है पिंगल का वास्त्विक अर्थ्छंद सास्त्रे यहां से पिंगल के बारे में बता रहे हैं पिंगल एक मिश्रित भासा है जो डिंगल से अलग है ठीक है यहां पर एक चीज़ और में आपको पता देता हूँ मरू भाषा का वप्तन हमाशा का वरणन हम आफये हैं ठीकर या प्पासि े 7 आंफयान तो आफ्येशं के मं जाμέना पता हूं और क्वैने में पॉस्तन हुजक पता मुझा ओब आईने एकबरी ठीक है जो कि अबूल फजल के द्वारा लिखी गई थी ठीक है इसमें मारवारी भाषा का वणना ने ये भी आपको ध्यान रखना है इस्पेशली कुवल्ले माता वाली तो आपको ध्यान रखनी है नेक्स क्यूशन राजस्तान की बोली एंव चेतर के को ध्यान में रखते हुए निमलिकित में से गलत यूगमु को पैचानी है ठीक है तो बैया टोंक डॉंड़ाडी दिया हुआ है जोकि सही है बारा हाढोती में ये भी सही है करोली मेह वाती चार जिलो में इस्पैशली बोली जाथी है अलवर भरत पूर दोलपूर और करोल ठीक है तो यहां पर पाली जो बांगडी डियावाई यह गलत हो जाएगा ठीक है बांगडी बोली डुंगरपुर थता बासवाडा जीलों में बोली जाने वाली इस बोली को भीली भीलो की बोली भी कहा जाता है तो यह वांगडी बोली जो है इसे भीली बोली भी कहा जाता ह यह किसके द्वारा कहा गया था जोर्ज अब्राम ग्रिशन द्वारा ही कहा गया था यह भी आपको ध्यान रखना है और वांगडी बोली में आपके जो एक चोपड़ा घरंते यह माउजी माउजी के जो इस्पेशली साहिते है वह कौन सी भासा में लिखे गए हैं वह बांग बांगडी बोली परचलित है तो बांगडी बोली डूंगरपूर बासवाड़ा में परचलित है और यह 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 बिल्कुल करेक्ट होगा और यही सेम क्यूशन अभी 2021 के वीडियो एक्जाम में रिपीट हुआ था नेक्ट क्यूशन मालव प्रदेश के राजपूतो में परचलित मारवाडी और मालवी के सम मिश्रण से उत्पन बोली को क्या नाम है यानि कि जो मारवाडी और मालवी दोनों की उप बोली है या दोनों का मिश्रण है ठीक है तो इसको कैसे जाद रखो कि आप मा मा ठीक है मा से आपका मारवाडी मा से आपका मालवी अगर इ पर्चलित रांग्डी बोली मारवाडी और मालवी के सममिशन से उत्पन हुई है ठीक है next question गोडवाडी बोली का चेत्र है तो गोडवाडी बोली जो है और एक देवडावाटी बोली ये दो बोलियां है जो कि आपके सीरोई और जालोर वाले चेत्र में बोली जाती है ये आ बिसल देव रासो इसी बोली की मुख्य रचना है यह भी important question है यह आपको ध्यान रखना है ठीक है next question निलिकित मैं से कौन सी मारवारी की उपभोली नहीं है तो यहाँ पर पूछा गया है मारवारी की उपभोली नहीं है ऐसे question अक्सर पूछे जाते हैं अब आपको मैंने बता लुखे answer- threat इस सम्मंदित हैं धाली, खेारी, लुखे टूँरणि किसे हम्मने दिसक्स करदए किया था मारवाडी से संबंधिते ये 2021 का एक पेपर वाता उसमें आया है ठीक है नेक्ट क्यूशन उदेपूर भीलवाड़ा वो चितोडगड में अधिकांस्त बोली जाती है तो यहाँ पर उदेपूर स्पेशली रूप से मेंशन किया गया है तो उदेपूर में कौन सी बो बोली का प्रियोग किया गया है मारवाडी हों मेवाडी में मुख्य अंतर किरिया के वेवार का है ठीक है मतलब ज्यादा कुछ अंतर नहीं है ओली किरिया के वेवार का अंतर है ठीक है नेक्स्ट क्यूशन हाड़ोती बोली राधस्तान के जिस छेत्र में प्राई नहीं बो जालावाड आदी जीलो में बोली जाने वाली इस बोली में भूत काल के लिए छी छो आदी का अधिक प्रियोग किया जाता है यहाँ पर आप उदेपुर को हटा दीजिए क्योंकि उदेपुर के बहुत कम छेत्र में यह बोली जाती है आपको ध्यान क्या रखना है कोटा चो का प्रियोग किया जाता है बूंदी के प्रसिद्ध कवी सूरे मल मिश्रण के कावे में हाडोती का प्रियोग देखा जा सकता है क्योंकि सूरे मल मिश्रण किस से संबंदित है बूंदी से संबंदित है तो यह हाडोती का प्रियोग यहाँ पर देखा जा सकता है ठीक है दक्षिन पूर्वी राजस्तान की बोली है अब यहाँ पर पुछा गया है दक्षिन पूर्वी राजस्तान तो यह राजस्तान है अब यहाँ पर इस वाली एरिया की बात करा है दक्षिन पूर्वी राजस्तान तो यहाँ पर कौन सी बोली बोली जाएगी भी यहाँ यहाँ point आपको ये ध्यान रखना है निमारी बोली जो है ये ध्यान रखनी निमारी को दक्षणी राजस्तानी भी कहा जाता है ये आपसे next exam में पक्का पूछा जा सकता है 101% तो इसको ध्यान रखना है आपको ठीक है next question मुडिया लीपी के अक्षरों के अविश्कार करता किसे माना जाता है तो मुडिया लीपी जो है ये अक्षरों के जो अविश्कार करता है ये टोडर्मल को माना जाता है option number A यहाँ पर correct होगा महाजनी लीपी अत्वा वानिया वाटी लीपी में बिना मात्रा वाले महाजनी सब्द मोड कर लिखे जाते हैं तो जिने मुडिया अक्षर क में सामिलते तो ठीक है यहाँ पर इसका क्या अंसर हो जाएगा टोडर्मल यह आपको ध्यान रखना है अगर मुडिया लीपी से related कोई कुशन आपसे पुछा जाता है तो टोडर्मल उसका correct answer होगा I hope आपको वीडियो में मजा आया होगा वीडियो आपको अच्छा लगा हो अगर हो सकता है तो share भी करें thank you so much wish you all the very best next वीडियो में मिलते हैं